मैं संजीव अगरवाल बाला जी एंडी क्राफ्स प्रेविट लिम्टेर्ड में आपका सौगत करता हूं अपनी यूटूब चैनल बाला जी होलसेल के मात्यान से मैं पिछले 30 साल से चिकन कारी के एक प्रोडक्शन के वेफसाइट से जुड़ा हूं और मैं हिंदुस्तान के बड़े-बड़े शहरों में मेरा सभी शहरों में लगब माल जाता है इस दौरान इस पूरे सफर के दौरान मैंने ये महसूस किया कि बहुत से छोटे वेफारी जो कि मुझसे जोड़के अपना वेफसाइब पढ़ाना चाहते हैं जिन्तु उनसे मेरा किसी तरह कांटेक्ट नहीं होगा रहा है उनीक इसुविधा के लिए मैंने अपना एक यूटूब चैनल ये बाला जी होलसेल के नाम से लांच किया है जिसके माध्यम से वो जोड़कर अपना वेफसाइम सर इस चैनल से जोड़कर लोगों को क्या-क्या जानकारी मिलेगी इस चैनल से जोड़कर उनको रोज नई डिजाइने को हमारे है अपडेट होती है उनको नई डिजाइने मिलेंगी विध रेट्स सर अगर कोई नया आपके साथ जोड़कर वैसाय अपना शुरू करना चाहता है तो उसे कितनी लागत से अपना बिजनस शुरू करना चाहिए इस काल्टी में वो भी वेक्ति जाए वो घरीव ग्रेणियों लेडीज हो या कोई अपने चोटा दुकंदार हो बहुत कम में पैसों में भी इसको 10,000 उपैसे 5,000 उपैसे भी शुरू कर सकता और 50,000 उपैसे भी शुरू कर सकता कर तुकंदार है उसकी मार्केट में शॉप जब रिस्पॉंस मिलें तो इसके बाद इसमें अपना इन्वेस्टमंट देदेदेगे वह है जी जो कपड़ा वैपारी है वो अपने कलेक्शन में चिकन कारी को क्यो एड करें इस पर आप क्या कहना चाहते हैं चिकन कारी इसमें पूरे हिंदुस्तान में बहुत करना है चिकन कारी के जितने भी प्रोडक्स बनते ही ज्यादा तर कॉटन बेस बनते हैं तो गर्मी के सीजें में चिकन कारी को वैपारी को वैपारी को शुरू करने का इंदम साइस में इस समय शुरू करके वह अपने सेल अच्छी ला सकते हैं बहुत अच्छी इसको सेल को तरिके से जो व्यापारी है ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा कमा सकता है चिकन कारी के प्रोड़क्स को बेच कर देखिए व्यापारी इसमें मालिये 10,000 रुपए इंवेस्ट करता है तो वह 10,000 रुपा मेहना भी कमा सकता है इसमें प्रॉफिट आप मार्जिन उसको अच्छ कारी का वेफसाइए होता है और यहीं production होता हूँ और बैरेक्ट एक मेनिफेक्च्छर से जोड़ा है तो इसलिए उसको बीच के सारे मार्जिन उसके अपने होंगे वह अच्छा इसमें प्रॉफिटा मार्जिन गेंग सकता है अगर किसी को order करना हो आपके साथ जोड़ना ह तो किस माध्याम से कर सकता है? नहीं जानकरियों के साथ, नए अपडेट्स के साथ, और नहीं डिजाइनों के साथ, थैंक्कू, धन्नेबाद, नमस्ते.